Hello everyone, welcome to A A online solution. मैं हूं अशफाक, स्वागत आप सभी को मेरे चैनल पे। तो आज हम लोग मैथ का आप यानी कि समांतर श्रेणी पढ़ने वाले हैं और इस एक्सरसाइज ये 5.3 है, NCERT का मैथ है, ठीक है, class 10th NCERT का मैथ है। तो हम लोग आज सातवां सवाल पढ़ेंगे, सात आठ नौ तीन सवाल पढ़ेंगे और वीडियो को एंड कर देंगे। इससे पहले मैं आपको पूरा सवाल पढ़ा चुका हूँ, यानी कि समांतर श्रेणी 5.3, 4.3, 2 पॉइंट पूरा पढ़ा चुका हूँ, यानी कि द्विघात समीकरण, दो चर वाले रैखिक, दो चर वाले रैखिक समीकरण, है ना, द्विघात बहुपद, ये सभी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, अगर नहीं देखे तो जाकर के जरूर देखिए। आइए इसको स्टार्ट करते देखिए, इस इजी वाला सवाल है और आप लोग अगर पढ़ रहे कंटिन्यू पढ़े होंगे 5.3 का पहले वाला क्वेश्चन पढ़े होंगे तो आप इजी से इसको बना सकते हैं। ओके, देखिए सवाल में क्या बोलता है, एपी लिखा हुआ है, कोई एपी है, ठीक है, उस एपी के प्रथम पद जो है बाईस पदों, प्रथम बाईस पदों का योग निकालना है, ठीक है, प्रथम बाईस पदों का योग निकालना है, ठीक है, यानी कि एस ट्वेंटी टू ये निकालना है, ठीक है, जिसमें डी बराबर, जिसमें डी बराबर कितना दिया हुआ है, सेवन दिया हुआ है, और बाईसवां पद जो है उनचास है। क्या है, बाईसवां पद जो है फोर्टी नाइन है, यानी कि कितना बाईसवां पद को क्या लिख सकते हैं, A twenty two, A twenty two बराबर कितना है, वन फोर्टी नाइन, ये है। अब हमको ये निकालना है, एस ट्वेंटी टू निकालना है, यानी कि बाईसवां पद का योग निकालना है, बाईस पदों का योग निकालना है। तो बाईस पदों का योग निकालने का फॉर्मूला आपको पता होगा, एस एन का फॉर्मूला होता है, है ना, क्या होता है, N by two into A plus एक, ए प्लस एन होता है, या डी यहाँ पे एल लिख सकते हैं, ए प्लस एल। तो यहाँ पे अगर इस फार्मूला पे यूज करते हैं तो देखिए ए, ए तो नहीं पता है, एन तो हम, एन क्या है, एन हमको पता चला बाईसवां है, जो बाईस जो क्या है एन है, और ये जो ए है, ए तो वैल्यू नहीं दिया हुआ था, और एन तो पता चल रहा कि उनचास है, तो पहले हमको ए निकालना पड़ेगा, ठीक है। या तो फिर आप चाहे तो इस फार्मूला से भी बना सकते हैं, यानी कि एस एन का फार्मूला जो होता है N by two into two A plus N minus one into D, ये फार्मूला आपको पता होगा, है ना, इससे भी बना सकते हैं, लेकिन इसमें भी तो ए आ रहा, तो बिना ए लाए हुए आप इसको नहीं हल कर सकते, तो पहले ए लाना पड़ेगा। तो ए लाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ए एन का फार्मूला बैठाना पड़ेगा। क्या, ए एन का फार्मूला, ए एन का फार्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D, ये तो ए एन हमारा क्या था, ए, ए एन के जगह पे ए बाईस लिखा हुआ है ना, ए एन के जगह पे ए बाईस लिखा हुआ है, और ए प्लस एन, एन क्या है यहाँ देखो बाईस है ना, तो यहाँ पे लिख देंगे बाईस माइनस वन इंटू डी का मान कितना दिया हुआ, सात दिया हुआ है, समझ रहे हैं। अब देखो A twenty two, A twenty two कितना दिया हुआ है, एक सौ उनचास, कितना दिया हुआ है, एक सौ उनचास यहाँ पे लिख देते हैं, और हमारा ए हो जाएगा, और ये देखिए बाईस में से एक घटेगा क्या होगा, इक्कीस गुना सात, ठीक है। अब क्या करेंगे, एक सौ उनचास यहाँ पे लिखा हुआ है, बराबर ए प्लस इक्कीस को सात से गुना कर दीजिए तो सात एकम सात, सात दूना चौदह, यानी कि इक्कीस सते एक सौ सैंतालीस, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब ये एक सौ सैंतालीस को बाएं तरफ भेज देते हैं, तो एक सौ उनचास है इधर, एक सौ सैंतालीस प्लस में क्या बन जाएगा, माइनस बन जाएगा एक सौ सैंतालीस बराबर ए। इसलिए अब यहाँ पे ए का वैल्यू कितना आ जाएगा, घटा दीजिएगा, नौ में से सात गया दो, और ये तो चार में से चार गया जीरो, एक में से गया जीरो, यानी कि ए का मान क्या गया, जीरो आ गया। तो अब हमको निकालने क्या बोल रहा, बाईसवां पदों का योग निकालने बोल रहा है, यानी कि एस ट्वेंटी टू निकालना है। क्या निकालना है, एस ट्वेंटी टू। अब हमका ए, हमको जो है ए पता चल गया, एन तो पता चल ये था यहाँ पे ट्वेंटी टू है, और ए का मान अभी निकाल लिए हैं, ए एन का मान तो दिया हुआ है, ठीक है। तो यही ए एन का मतलब यही हुआ आखिरी पद। अब क्या करते हैं हम लोग, एस एन का फॉर्मूला बैठाते हैं, ठीक है। इसलिए एस एन बराबर एस एन, एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, N by two into A plus L, A plus L. तो एस एन के यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, एस ट्वेंटी टू, चूँकि हमको क्या निकालना था, एस ट्वेंटी टू निकालना था, ठीक है। एन, एन का मान कितना आया था, देखो चूँकि ये ट्वेंटी टू है ना, ट्वेंटी टू यानी कि बाईसवां पदों तक योग निकालना है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा बाईस बटा दो। और ए का मान कितना निकाला, देखो ए का मान दो निकाले थे, दो यहाँ पे बैठा लेंगे। और जो ए, ये जो एल है ना, ये एक्चुअली क्या है, ए एन है। यही जो ए एन जो लिखते हैं ए ट्वेंटी, इसी को हम क्या बोलते हैं, एन बोलते हैं या एल बोलते हैं। जैसे ए एल का मान लिखे थे ना, ए एन का मान क्या लिखे थे, एक सौ बाईस, और यहाँ पे उनचास, तो एक सौ उनचास, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, एक सौ उनचास यहाँ पे लिख देते हैं। अब देखिए क्या करेंगे इसको, ए ये तो निकालना है ना, ये तो निकालना है, तो इसको काट देंगे कितना आएगा, ग्यारह आ जाएगा, ग्यारह दूना बाईस, अरे गुना लिख देते हैं, एक सौ उनचास में दो जोड़ देंगे कितना होगा, एक सौ इक्यावन, क्या हो जाएगा, एक सौ इक्यावन है ना, एक सौ इक्यावन हो जाएगा। अब एक सौ इक्यावन को ग्यारह से गुना कर दो, एक सौ इक्यावन को ग्यारह से गुना कर दो, तो एक सौ इक्यावन को गुना करेंगे ग्यारह से तो कितना आ जाएगा, ऐसे आ जाएगा वन सिक्स सिक्स वन, ठीक है। यानी कि कितना आ गया, मैं यहाँ पे देख लेता हूँ, सवाल नंबर सेवन था ना, हाँ सेवन का योग आ गया सोलह सौ इकसठ, इसलिए एस ट्वेंटी टू बराबर सोलह सौ इकसठ, और ये क्या हो गया आपका आंसर हो गया। तो देखिए कितना है जैसे इस सवाल को हम लोग हल कर लिए हैं। अगर आप पिछले पिछला क्वेश्चन से अगर कंटिन्यू बनाते आ रहे हैं कि पिछला क्वेश्चन से कंटिन्यू बनाते आ रहे होंगे तो आपको हल करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा और समझ भी गए होंगे आराम से। तो बस ये दोनों फार्मूला को माइंड में रखना है, और जब फार्मूला जब भी यूज करना है तो पहले ये देखना है कि इन सभी जो फार्मूला में जो जो वर्ड आया हुआ है, यानी कि ए एन हो गया, ए हो गया, एन है, ये सब दिया हुआ है कि नहीं। अगर नहीं दिया तो हमको कैसे निकालना है, तो आप चाहें तो इस फार्मूला के भी इसी फार्मूला बना, ये आपका बेसिक फार्मूला शुरू हो रहा था, इसी फार्मूला पर बैठा करके हम लोग क्या निकालें, ए का वैल्यू निकाल लिए। ए का जब वैल्यू निकाल लिए उसके बाद एस एन का फार्मूला बैठा दिए, यानी कि एस एन का formula N by two into A plus L, इसका वैल्यू बैठा दिए यहाँ पे।
एस हमारा बाईस यानी कि एन हमारा बाईस हो गया, बाईस का मान बैठा दिया और एल तो दिया हुआ था एक सौ उनचास, है ना, बाईसवां पद एक सौ उनचास है यानी कि एल है दिया हुआ हो, ठीक है। अब ये दोनों को जोड़ दिए और गुना कर दिए तो हमारा क्या हो गया सोलह सौ इकसठ, ये हमारा क्या आ गया आंसर आ गया। तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आप इस तरह के सवाल आप लोग बनाते रहिए। और जैसे ही समांतर श्रेणी खत्म होगा मैं आप लोग को टेलीग्राम पर टेस्ट लूँगा, ठीक है, सब्जेक्टिव का टेलीग्राम का टेलीग्राम पर टेस्ट लूँगा। और अगर आप लोग टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो टेलीग्राम नाम का एप्लीकेशन और वहाँ पे सर्च करना ए ए Online Solution 2021, ठीक है। वहाँ पे एक ग्रुप आ जाएगा, करीब 900 से ज़्यादा स्टूडेंट वहाँ पे जुड़ गए हैं, ठीक है। तो सभी लोग इसका फ़ायदा ले रहे हैं, आप मेरे से डायरेक्ट वहाँ पे कुछ क्वेश्चन हो पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिलहाल आप इस तरह से पूरा सब्जेक्टिव पढ़िए, सब्जेक्टिव का टेस्ट लेंगे और वो भी टेलीग्राम से लेंगे, ठीक है। तो चलो सात नंबर सवाल हो गया, आठवां सवाल पढ़ते हैं। आठवां सवाल क्या बोलता है, तो देखिए सवाल नंबर आठ, ये भी बहुत इजी वाला सवाल है, बस इसको समझना है। समझ गए, जिस दिन समझ जाइएगा, जिस टाइम आप सवाल समझ जाइएगा उस टाइम आपको बनाने में बहुत ईजी हो जाएगा। तो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो पूरी देखिए, पूरी है ना, आपको पूरा देखना पड़ेगा यहाँ पे। फिलहाल देखिए क्या है सवाल, उस एपी के प्रथम इक्यावन पदों का योग निकालना है, यानी कि इसको क्या लिख सकते हैं, प्रथम इक्यावन पदों का योग, मतलब एस जो है इक्यावन निकालना है, एस इक्यावन निकालना है, ये वाट लिखते हैं, प्रथम इक्यावन पदों का योग निकालना है, एस इक्यावन निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये देख लेते हैं आगे, जिसके दूसरे लिखा हुआ, अच्छा चलो दूसरे मानते हैं, जिसके दूसरे और तीसरे, यानी कि दूसरे पद जो है चौदह है और तीसरे पद है कितना अट्ठारह, यानी कि यहाँ पे लिख सकते हैं दूसरे पद को क्या लिख सकते हैं ए टू, दूसरे पद कितना है चौदह है और फिर यहाँ पे दिया हुआ है तीसरे पद यानी कि ए थ्री दिया हुआ कितना अट्ठारह, ये दोनों दिया हुआ है, ठीक है, यानी कि ए टू दिया हुआ चौदह और ए थ्री दिया हुआ अट्ठारह। अब ए टू को हम कैसे लिख सकते हैं, दूसरे पद को कैसे लिख सकते हैं, एन के रूप में अगर लिखना चाहेंगे तो कैसे लिख सकते हैं, तो एन का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D, ठीक है। ये एन और इतना बराबर दिया हुआ क्या दिया हुआ अट्ठारह दिया हुआ है, है ना। ये जो दिया हुआ दूसरे पद का मतलब क्या हुआ, दूसरा पद हम दूसरे बारे में लिख रहे हैं यानी कि ए टू के बारे में लिख रहे हैं, तो ए प्लस है ना एन कहाँ पे हमारा दो है, दूसरा पद बोला तो एन हमारा क्या हुआ दो माइनस वन इंटू डी, और इतना बराबर दिया हुआ है क्या फोर्टीन है ना, चौदह दिया हुआ है, दूसरे पद कितना है चौदह है। अब देखो ए प्लस टू में से वन घटेगा तो वन होगा और वन को डी से गुना करेंगे डी हो जाएगा बराबर चौदह, ठीक है। तो क्या आ गया हमारा ए प्लस डी बराबर चौदह आ गया, ये समीकरण हमारा क्या होगा फर्स्ट हो जाएगा। और यहीं पे हम लोग इसको हल कर लेते हैं। आप एग्जाम में ऐसे मत करना, ये बनाना उसके नीचे फिर आगे बनाना, ठीक है। यहाँ पे आपको स्क्रीन की वजह से मैं आपको ऐसा दिखा रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए ए थ्री कैसे निकालेंगे, तो पहले यहाँ पे ए एन का फॉर्मूला लिख लेते हैं, A plus N minus one into D. अब ए थ्री निकालना है ना, तो ए थ्री का हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे ए थ्री लिखते हैं, ए प्लस एन के यहाँ पे कितना है तीन है, तो तीन माइनस वन इंटू डी, ठीक है। अब क्या करेंगे इसको, ये जो ए है, ए हो गया, तीन में से गएगा तो दो हो जाएगा, दो डी, और इतना बराबर कितना दिया हुआ, अट्ठारह दिया हुआ, कितना दिया हुआ, अट्ठारह दिया हुआ है, तो इतना बराबर हम लिख लेंगे अट्ठारह। तो ए प्लस टू डी बराबर क्या गया, अठारह, चूँकि अठारह दिया हुआ है, तीसरा पद दिया हुआ है, तो तीसरा पद को हम इस तरह एक्सप्लेन करके लिख सकते हैं। आपको 5.2, 5.1 में पढ़ा चुके हैं पूरा डिटेल से। तो पहला पद यानी कि दूसरा पद को ऐसे लिख सकते हैं, तीसरा पद को ऐसे लिख सकते हैं। तो ये समीकरण फर्स्ट, समीकरण सेकंड आ गया, ठीक है। ओके, तो हमारा ये इक्वेशन आ गया। अब क्या करेंगे, ये दोनों इक्वेशन को हम लोग हल कर लेंगे, यानी कि सम इक्वेशन फर्स्ट को सेकंड से क्या करेंगे, घटा देंगे, एक दूसरे को घटा देंगे तो डी का वैल्यू निकल जाएगा, और फिर उसी तरह ए का मान निकाल लेंगे, और जब दोनों का मान निकल जाएगा, एन का तो बारे में पता है, चूंकि एस इक्यावन निकालना है, तो यहाँ पे एस एन यानी कि यहाँ पे एस इक्यावन का मतलब एन यहाँ पे कितना हो गया, एन इसके लिए इक्यावन हो गया, ठीक है। तो ए पी तो वही है, दोनों के लिए ए पी वही है, उसी ए पी में जो जो आ रहा उनका इक्यावन तक का योग निकालना है, तो उसके लिए हमको ए और डी एन पता रहेगा तब तो कर सकते हैं, है ना। चलिए, तो हम समीकरण फर्स्ट को सेकंड से क्या करते हैं, घटाते हैं। तो यहाँ पे लिख लेते हैं समीकरण फर्स्ट घटाओ सेकंड, घटाएंगे, ठीक है, जोड़ेंगे नहीं, घटाएंगे। तो क्या है, ए प्लस डी बराबर चौदह है, और इधर क्या है, ए प्लस टू डी बराबर अट्ठारह। घटाने का मतलब निशान चेंज है ना, घटाने का मतलब निशान चेंज। ये प्लस क्या बन जाएगा, माइनस, ये प्लस क्या बन जाएगा, माइनस, और ये प्लस क्या बन जाएगा, माइनस, ये दोनों खल्लास हो गए। ए देखिए दो डी में से एक डी घट जाएगा तो माइनस डी बचेगा, और यहाँ पे कितना बचेगा, अठारह में से चार घटेगा तो माइनस चार, दोनों तरफ माइनस कट जाएगा, चार डी का मान कितना गया, चार आ गया। अब क्या करेंगे, डी का मान जो है समीकरण फर्स्ट में रख दो, तो यहीं पे लिख लेते हैं ना, आपको प्रॉब्लम ना हो तो यहीं पे लिख लेते हैं समीकरण फर्स्ट में डी का, डी का मान रखने पर, तो डी का मान क्या रखेंगे समीकरण फर्स्ट में, ए प्लस डी बराबर आपका चौदह समीकरण फर्स्ट है, डी का मान, डी का मान कितना आया, चार आया, बराबर चौदह। तो देखो चार को भेज देंगे दाएं तरफ, प्लस क्या बन जाएगा, माइनस बन जाएगा, और यहाँ पे ए बराबर क्या, चौदह में से चार घटेगा तो दस, तो ए का मान कितना गया, दस आ गया, डी का मान कितना आ गया, चार आ गया, है ना। तो ए का मान दस आ गया, डी का मान चार आ गया। अब क्या कर निकालना है, एस इक्यावन निकालना, क्या निकालना है, एस इक्यावन, इसलिए एस इक्यावन बराबर क्या फॉर्मूला होता है, N by two into two A plus N minus one into D. यहाँ पे ये फॉर्मूला बैठाएंगे, क्योंकि हमको ए एन नहीं पता है, ए एन कितना हमको नहीं पता है। आप चाहे तो ए एन ज्ञात कर सकते हैं, ये जो निकल गया हमारा ए डी निकल गया ना, तो ए डी से आप ए एन निकाल सकते हैं, लेकिन उसको फिर निकालेंगे फिर करेंगे तो फिर बात तो बराबर हो गया, तो इससे अच्छा हम उसको नहीं निकाल रहे, ये फार्मूला यूज कर लेते हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है एन वाला formula A, A plus L वाला फार्मूला बढ़ाए तो आप पहले ए एन निकालना पड़ेगा, तो एन निकालने के लिए A plus N minus one into D वाला फार्मूला बनाइए, पहले उससे ए एन निकालिएगा तब आप करिएगा, तो ज़्यादा लंबा हो जाएगा ना, इससे अच्छा फार्मूला दिया होता फार्मूला बैठा लेते हैं। ये देखो इक्यावन क्या है, इक्यावन यहीं पे हमारा एन है, ये जो इक्यावन क्या है, एन है, टू ए यानी कि टू, और ए का मान कितना है दस, प्लस इक्यावन, एन कितना इक्यावन दिया, इक्यावन माइनस वन इंटू डी का मान कितना दिया, चार, चार लिख लिए। अब देखो इसको हल कर लेते हैं, तो इक्यावन बट्टे दो तो ऐसे रह जाएगा, ये देखो दस दूना बीस हो गया, प्लस देखो पच इक्यावन से एक घटेगा तो पचास, अब पचास को चार से गुना कर दो, पचास को चार से गुना करें कितना आ जाएगा, पचास चौक दो सौ, कितना आ गया, दो सौ आ गया। अब इसको अच्छा से लिख देते हैं, इक्यावन बटे दो गुना दो सौ को बीस से जोड़ेंगे तो दो सौ बीस, काट दो दो से क्या होगा, दो एकम दो, दो एकम दो जीरो, कितना आ गया इक्यावन गुना एक सौ दस, कितना हो गया इक्यावन गुना एक सौ दस। आप क्या करो इसको गुना कर दो, है ना, आप इसको क्या करना है गुना कर देना है, तो बस आप इजी से गुना कर दीजिए। आइए यहाँ पे लिख लेते हैं, आप शॉर्ट में यहाँ पे गुना कर लेते हैं, एक सौ दस है, इक्यावन से गुना करते हैं तो देखिए ए जीरो हो जाएगा यहाँ पे एक एक, या जीरो हो जाएगा फाइव फाइव, तो जीरो वन सिक्स फाइव कितना गया, zero five six one zero, कितना गया फाइव सिक्स वन जीरो, तो आपका छप्पन सौ दस आ गया, है ना, छप्पन सौ दस आ गया एस इक्यावन, तो यहाँ पे लिख देते हैं छप्पन सौ दस, इसलिए एस इक्यावन बराबर क्या हो गया छप्पन सौ दस आ गया, समझे। तो ये आपका आंसर आ गया। कितना है जिस ये सवाल को हम लोग बना लिए हैं, तो कुछ नहीं करना था, क्योंकि देखिए इस सवाल में आपको डायरेक्ट एस एन तो नहीं निकाल सकते थे, एस एन तो डायरेक्ट नहीं निकाल सकते हैं। ये जो दिया होता है दूसरा पद चौदह है और तीसरा पद अठारह है, इसी फॉर्मूला को दूसरा पद को हम कैसे लिख सकते थे, A plus N minus one into D. तो यहाँ पे दूसरा पद का मतलब इसके लिए एन कितना हो, दो हो गया, तो दो में से घटाएंगे डी आ गया, और दो में से घटाएंगे तो एक आएगा, है ना, एक डी बराबर चौदह। फिर तीसरा पद को क्या लिख सकते हैं, A plus N minus one into D, तो यह तीसरा पद का मतलब क्या हुआ, एन तीन है, तो तीन में से एक घटेगा तो दो होगा, और यहाँ पे तीसरा पद अठारह दिया इसलिए बराबर में अठारह लिखे, ठीक है। तो ए प्लस तीन में से घटेगा दो डी बराबर अठारह। अब समीकरण फर्स्ट ज्ञात हो गया, समीकरण सेकंड ज्ञात हो गया। अब इन दोनों को समीकरण को हम क्या करेंगे, विलोपन विधि से या लुप्तीकरण विधि से, जो जिससे भी जो आसान लगे, या प्रतिस्थापन विधि से भी निकाल सकते हैं, जिससे आसान लगे उससे निकाल करके हल कर देना है। ए डी का वैल्यू निकालना है, जब तक ए डी का वैल्यू नहीं निकालेंगे तो आगे नहीं बनेगा, तो इसलिए ए डी का वैल्यू निकालें और वैल्यू निकालने के बाद एस एन का फॉर्मूला यहाँ पे लगा दें। एस इक्यावन बोल रहा है, यानी कि एस इक्यावन का मतलब एन ग्यारह, यहाँ पे इक्यावन है, एस इक्यावन का मतलब क्या हुआ, एन जो है इक्यावन है, तो बस सेट कर दिया यहाँ पे। सेट करने के बाद आपको आंसर आ गया छप्पन सौ दस, कितना आ गया पाँच हज़ार छः सौ दस। तो चलिए मेरे ख्याल से आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा, है ना। चलो तो सवाल नंबर नाइन पर लेते हैं और फिर वीडियो को लास्ट कर देंगे। तो चलिए सवाल नंबर नाइन की देखते हैं। नाइन सवाल बना लेंगे, उसके बाद फिर वीडियो को एंड कर देंगे, फिर हम लोग नेक्स्ट सवाल पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो जल्दी जल्दी हम लोग यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं एक दिन में पाँच छः सवाल पढ़ने के लिए। आप लोग को मैं ज़्यादा बोझ नहीं दे रहा, लेकिन फिर भी डेली मैथ पढ़ना है और इस तरह से पढ़ेंगे तो मैं उम्मीद करूँगा कि आपको ऑन टाइम खत्म हो जाएगा पूरा सिलेबस।
यदि किसी एपी का प्रथम सात पदों का योग, यानी कि क्या बोल रहा, प्रथम सात पदों का योग कितना है, उनचास है। पहले इतना समझ लेते हैं। एपी के प्रथम सात पदों का योग मतलब जोड़ सात पदों का, यानी कि एस सेवन, एस सेवन कितना दिया हुआ है, उनचास, समझ रहे हैं ना। प्रथम सात पद जब जोड़ें तो उनचास आ गया। और बोलता है उसी में अगर प्रथम सत्रह पद तक जोड़ते हैं तो दो सौ नवासी आता है, यानी कि एस सत्रह, एस सत्रह जोड़ेंगे तो कितना आएगा, दो सौ नवासी आता है। अब हमको बोल रहा प्रथम एन पदों का योग निकालो। अब एन मतलब कहाँ तक जाएगा कोई पता नहीं है। प्रथम एन यानी कि हम क्या लिख सकते हैं, एस एन, एस एन बराबर वाट, ये निकालना है, एस एन हमको निकालना पड़ेगा। तो एस एन निकालने के लिए हमको तो फार्मूला ए और डी पता करना पड़ेगा, है ना। बिना ए डी पता किए हुए तो एस एन का फार्मूला हम लोग नहीं निकाल सकते हैं। तो चलिए पहले ये लिखते हैं, है ना। ये आपका जो दिया हुआ है इसलिए हम यहाँ पे लिख सकते हैं ए सेवन को कैसे लिख सकते हैं, एस सेवन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, N by two into two A plus N minus one into D. इस फार्मूला पे हम लोग अरेंज करेंगे, ठीक है। अब देखो एस एन कितना दिया हुआ है, एस सेवन कितना दिया, उनचास, कितना दिया हुआ है, उनचास दिया हुआ है। और ये जो सेवन है ना, यही आपका इस फार्मूला का एन बनेगा। जो सेवन है वही आपका क्या बनेगा, एन बनेगा। और यहाँ पे टू ए तो ऐसे रह जाएगा बेचारे लोग। और देखो डी को एन से गुना करो तो एन डी हो जाएगा, है ना। डी को वन से गुना तो माइनस डी हो जाएगा, ठीक है ना। माइनस क्या होगा, डी हो जाएगा। नहीं नहीं, यहाँ पे सेवन जो दिया हुआ वही तो एन हमारा, तो यहाँ पे हम एन से कहाँ रखें, यहाँ पे एन कितना लिखेंगे, सेवन है ना। एन हमारा कितना सेवन है, तो सेवन में से घटेगा तो सिक्स डी, क्या होगा, सिक्स डी, सिक्स डी हो जाएगा। ये सब नहीं लिखाएगा, ठीक है। यानी कि इसको हम फिर से लिख दें, इसको मिटा के, चलो फिर से मिटा के लिख देते हैं, एक मिट जा मिट जा मिट जा, ठीक है। एन कितना है, सेवन है, तो सेवन माइनस वन किया और डी। चलो इसको हम क्या करते हैं, ये देखो उनचास को इस आप क्या करें, दो जो है उनचास से क्या होगा, गुना हो जाएगा। उनचास को दो से क्या करेंगे, गुना कर देंगे, और सात जो है गुना में क्या बन जाएगा, भाग बन जाएगा। देखो दो भाग में था तो बन गया गुना, और सात गुना में था इनके ऊपर था तो नीचे आ गया। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे क्या बच गया, टू ए प्लस सात में से घटेगा सिक्स डी, है ना। अब देखो इसको और आसान बनाते हैं, सात सते उनचास होता है और सात दूना चौदह बराबर two A plus six D. इसको अच्छा से कैसे लिख देंगे, इसको अच्छा ऐसे लिख दें हम, two A plus six D बराबर चौदह लिख देते हैं। और इसको अच्छा करने के लिए हम दो दो कॉमन ले लेते हैं, दो क्या करते हैं, इजी करने के लिए कॉमन लेते हैं। तो दो जब कॉमन लेंगे तो देखिए दो कॉमन लेंगे क्या बचेगा, ए प्लस थ्री डी बराबर, ये थ्री डी वो वाला नहीं है जो आप सोच रहे हैं, ए प्लस थ्री डी बराबर चौदह। देखो ये जो दो गुना में है क्या बन जाता है जाके, गुना क्या बनता है, भाग बनता है, तो काट दो ना यहीं से यार, सात दूना चौदह कितना गया, सात आ गया। समीकरण हमारा फर्स्ट बन गया, समझ गए, ये समीकरण फर्स्ट बना। अभी आप बोले तो मैं यहीं पे बना लेता हूँ, है ना, इसी पे हम आपका ये इस फार्मूला से ए डी समीकरण सेकंड निकालते हैं। आप ऐसे मैथ मत करना एग्जाम में, ये लाइन बना लिए उसके नीचे ही बनाना, यहाँ पे मत बनाना ऐसे, ठीक है, उसके नीचे बनाना, कॉपी भरे भरे कोई दिक्कत नहीं, डबल कॉपी मिलेगा आपको।
चलो तो अब क्या निकालते हैं, अब जो निकालते हैं एस सत्रह, एस सत्रह का फार्मूला का बैठाएंगे, N by two into two A plus N minus one into D, ये फार्मूला बैठा दिए। अब बताइए आप लोग एस सत्रह कितना दिया, दो सौ नवासी, कितना दिया, दो सौ नवासी। और आपका जो एन है वही एन, ये जो सत्रह ही हमारा इस फार्मूला का एन बनेगा, तो एन बाई टू हो गया, सत्रह बाई टू हो गया, टू ए प्लस एन का मान कितना दिया, सत्रह माइनस वन इंटू डी। तो कितना इजी से ये सवाल, बस फार्मूला याद रखना है और कैसे कौन सा सवाल कैसे फार्मूला पे सेट होगा वो जानना है। देखो दो जग का हो जाएगा गुना हो जाएगा, दो जगह गुना बन जाएगा, दो भाग में तो बन गया गुना, और सत्रह ऊपर बन गया क्या नीचे चल गया, यानी कि सत्रह गुना में आ गया नीचे में। और ये क्या बना टू ए प्लस सत्रह में से घटेगा तो सोलह डी, है ना। देखो सत्रह को सत्रह से गुना करेंगे तो आ जाएगा दो सौ नवासी, सत्रह सत्रह दो सौ नवासी। अब सत्रह को दो से गुना करो, सत्रह दूना चौंतीस बराबर टू ए प्लस सोलह डी। अब क्या करो, इसको थोड़ा अच्छा से लिख दो, टू ए प्लस सोलह डी बराबर चौंतीस यहाँ पे करते हैं। अब यहाँ भी दो दो कॉमन निकाल लो तो ए प्लस दो अठी सोलह डी और यहाँ पे चौंतीस, फिर काट दें यहाँ से दो से, सत्रह दूना चौंतीस, क्या हो गया ए प्लस आठ डी बराबर सत्रह। समीकरण क्या आ गया सेकेंड आ गया। देखिए कितना है जिसे समीकरण को हम लोग हल कर लिए हैं। अगर आपको समीकरण बनाने आ रहा होगा, यानी कि आ, इस फार्मूला पे जो बेसिक रूप होता है, ये जो आपका जो बनाया ना, ये बेसिक आप सेवन एट नाइन टेन से पढ़ते आ रहे हैं, तो अगर आपका बेसिक स्ट्रांग है तो बना सकते हैं, लेकिन नहीं फिर तो, तो मैं आपको शुरू से हर सवाल में अच्छा से बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ कि कैसे बनाना है इस सवाल को। अब समीकरण फर्स्ट सेकंड हो गया, अब क्या करेंगे, दोनों को घटा देंगे। क्या करेंगे जी, घटाएंगे, जोड़ेंगे नहीं घटाएंगे। समीकरण फर्स्ट घटाओ सेकंड से, जोड़ते कब है, जब से दोनों प्लस माइनस होता है तब जोड़ते हैं। यहाँ दोनों प्लस, दोनों का सेम निशान है, तो ए प्लस थ्री डी बराबर सेवन, और ये क्या है ए प्लस एट डी, आठ डी बराबर सत्रह, ठीक है। अब देखो प्लस बन जाएगा माइनस, प्लस बन जाएगा माइनस, प्लस बन जाएगा माइनस, ये ऐसा कब किए घटाएं तब। आठ में से तीन घटेगा तो माइनस फाइव डी, आठ में से तीन घटेगा तो माइनस फाइव डी, सत्रह में से सात घटेगा तो माइनस कितना होगा, माइनस दस हो जाएगा, है ना। दोनों तरफ माइनस खत्म, और डी का मान निकाल दो दस बटा पाँच, तो कितना गया पाँच दूना दस करके आ जाएगा, पाँच दूना दस आ गया, तो डी का मान निकल गया। अब डी का मान किसी एक में रख दूँ, है ना, यहाँ पे लिखते हैं डी का मान समीकरण फर्स्ट में रखने पर, समीकरण फर्स्ट यही तो है ना, यही समीकरण फर्स्ट है, क्या है ए प्लस थ्री डी बराबर सेवन। चलो डी का मान रख देते हैं यहाँ पे, तो ए प्लस थ्री डी का मान कितना है, दो आया था ना, दो बराबर सेवन। तो आप बोलो दो दूना दो तिया छः बराबर सात। अब छः को भेजो दाएं तरफ, क्या बन जाएगा सात प्लस क्या बन जाएगा माइनस, तो ए बराबर क्या हुआ वन। तो ए का मान क्या निकल गया वन निकल गया, डी का मान कितना निकल गया दो निकलना है। अब क्या निकलना हमको, निकालना क्या है एस एन निकालना है ना, एस एन निकालना है। तो अब यहीं पे हम बनाते हैं, आप यहीं पे बना लेते हैं ना, एस एन निकालते हैं। चलो तो यहाँ पे लिखते हैं इसलिए एस एन बराबर, आप नीचे बनाना, ठीक है, N by two into.
Two A plus N minus one into D. ये फॉर्मूला कैसे याद होगा? लिखते लिखते याद होगा। ऐसा मत सोचना कि रट जाएंगे तो याद होगा, भूल जाइएगा रटिएगा तो। एन का तो बारे में तो पता नहीं एन क्या है, तो फिलहाल एन को ऐसे लिख देते हैं। एन के बारे में नहीं पता हमको क्या एन है, ठीक है, ये याद रखना, क्योंकि देखो एस एन निकालने बोल रहा है, एन पदों का योग, अब कितना नंबर एन जाएगा तो हमको पता नहीं है, तो किसी का एन यहाँ पे पता नहीं इसमें से। अब देखो क्या निकालना है फिर ए टू ए, तो ए तो पता चल गया हमको, टू गुना ए का मान कितना है, वन आया, वन यहाँ पे डालते हैं। एन का मान तो पता नहीं है फिलहाल, माइनस वन इंटू डी का मान कितना आया था, दो आया, तो दो यहाँ पे लिख देते हैं। अब इसको हल करो, एन बाई टू, ये क्या हो, दो को एक से गुना करेंगे दो प्लस दो को एन से गुना करेंगे तो दो एन प्लस माइनस माइनस दो। अब देखो दो प्लस में या दो माइनस में खत्म हो गया, क्या बचा एन बाई टू इंटू क्या बचा टू एन, यहाँ पे बच गया टू एन, दो से दो कट गया तो क्या हो गया एन का स्क्वायर, एन को एन से गुना करेंगे तो एन का स्क्वायर, इसलिए एन एस एन बराबर एन का स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, फाइनल आंसर आपका यही हो जाएगा। तो कितना है जिसे हम लोग सवाल को इसको हल कर लें, क्या लगा आपको समझ में आया कि नहीं आया, नीचे मुझे कमेंट बहुत जरूर करना है, ठीक है, कमेंट आपका बहुत ज़रूरी है मुझे, ताकि पता चले कि आप लोग को कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा ना। और अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हो रहा होगा इसके बाद भी, तो आप टेलीग्राम पर एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो टेलीग्राम, और वहाँ पर सर्च करो ए Online Solution 2021, वहाँ पर से मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हो, और जिस क्वेश्चन नहीं समझ आया उसका स्क्रीनशॉट लेके भेजो मेरे पास, मैं जरूर आपको हेल्प करूँगा। ओके, चलो वीडियो को यहीं पे लास्ट करते हैं, काफ़ी टाइम हो गया। अच्छी लगी वीडियो तो लाइक वाइक कर देना, ठीक है, पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, that's all, thank you everyone.